आज का टॉपिक है anti anginal drugs. Anti anginal drugs. इससे पहले कि मैं एंटी एंजाइनल ड्रग्स पे भाषण देना चालू करूं, हमें ये समझना होगा कि एंजाइना माने क्या, एंजाइना का बेसिक मीनिंग क्या होता है। एंजाइना का मतलब होता है दर्द, ठीक है, एंजाइना माने पेन। और जब हम Angina Pectoris की बात कर रहे होते हैं तो पेक्टोरल रीजन जो होता है, जो हमारी लेफ्ट साइड, जो लेफ्ट आर्म होता है, लेफ्ट शोल्डर होता है, जब वहाँ पे उस साइड में पेन होता है तो उसको हम जनरली बोलते हैं Angina Pectoris. अब ये होता क्यों है? ये होता है ड्यू टू मायोकार्डियम इस्कीमिया। जो मायोकार्डियल इस्कीमिया है उसकी वजह से ये पेन होता है। मायोकार्डियल इस्कीमिया माने क्या कि मायोकार्डियल में जो ब्लड सप्लाई है, ऑक्सीजन सप्लाई, न्यूट्रिएंट सप्लाई, वो कम हो गई, या हो सकता है कि सप्लाई उतनी है लेकिन डिमांड ज़्यादा हो गई और जो सप्लाई और डिमांड का जो बैलेंस है वो नहीं बैठ रहा, ठीक है, उसकी वजह से ये पेन होता है। अब डिपेंडिंग ऑन the कि क्यों ये पेन हो रहा है, angina can be divided in three classes. First is classical angina, और इसी को हम बोल देते हैं कभी कभी स्टेबल एंजाइना। जैसे ये अपनी कोरोनरी आर्टरी है और ये हमारा हार्ट है, ये इसको सप्लाई कर रही है आगे जाके। होता क्या है कि ये जो आर्टरियोल है यहाँ पे एक एथेरोस्क्लेरोसिस हो जाता है। यहाँ पे एथेरोस्क्लेरोसिस होने की वजह से क्या होता है, जितनी ब्लड सप्लाई एक हार्ट को नॉर्मली चाहिए होती है उतनी मिल नहीं पाती। अब इसकी खास बात क्या है कि जब आदमी बैठा है, जब पेशेंट रेस्ट कर रहा है, तब तो उसको पेन नहीं होता, लेकिन जैसे ही वो हार्ड वर्क या एक्सर्शन करता है या एक्सरसाइज करता है तब ये पेन होने लगता है। क्यों? क्योंकि जैसे ही आदमी एक्सरसाइज करेगा उसकी जो हार्ट के लिए जो ब्लड की डिमांड है वो इंक्रीज होगी, लेकिन अब उस इंक्रीज डिमांड को मीट करने के लिए ये जो आर्टरी है वो डायलेट करने की ट्राई करेगी। अब डायलेट होके भी क्या ही कर लेगी, क्योंकि इसमें ऑलरेडी एक एथेरोस्क्लेरोसिस हो रखा है ना, तो फिर भी वो मैच नहीं कर पाएगी। तो क्लासिकल एंजाइना के क्या फीचर्स हैं कि नॉर्मली आदमी को पेन नहीं होता, लेकिन जैसे ही वो कुछ हार्ड वर्क या एक्सरसाइज करता है तब उसको पेन होता है। दूसरा है वेजोस्पास्टिक एंजाइना, इसी को बोल देते हैं वेरिएंट एंजाइना, इसी को बोल देते हैं Prinzmetal angina, Prinzmetal angina. अब क्लासिकल में क्या था कि वहाँ पे कुछ एथेरोस्क्लेरोसिस हो रखा था, लेकिन इसमें क्या होता है कि ये जो आर्टरी है ये आगे जाके ब्लड सप्लाई कर रही है हार्ट को। कौन सी आर्टरी है? Coronary artery obviously. तो इस कोरोनरी आर्टरी में वेजोस्पाज्म हो जाता है यहाँ पे ड्यू टू अननोन रीजंस। तो ये नॉर्मली जो आर्टरी ऐसी होनी थी ये वेजोस्पास्टिक एंजाइना के टाइम पे ऐसी हो जाती है। तो इसमें ट्रीटमेंट के लिए हमें क्या करना होगा, ये जो वेसल्स है ऑब्वियसली इसको डायलेट करना पड़ेगा, क्योंकि जो नॉर्मली ब्लड जाना था वो जा ही नहीं रहा। तो इसका ट्रीटमेंट क्या होता है, इस वेसल को डायलेट करना। तीसरा जो एंजाइना है वो होता है अनस्टेबल एंजाइना। अनस्टेबल एंजाइना इसमें क्या होता है कि ये जो आर्टरी है यहाँ पे कुछ एथेरोमेटस प्लेक का हेमरेज होके यहाँ पे आके इसको ब्लॉक कर देता है, ठीक है। तो उसकी वजह से ब्लड सप्लाई डिक्रीज हो जाती है और ये अनस्टेबल एंजाइना होता है। ध्यान रखना तीनों में फ़र्क क्या है कि ये जो अनस्टेबल एंजाइना है ये एथेरोमेटस प्लेक के हेमरेज की वजह से हुआ है, वेजोस्पास्टिक कोरोनरी आर्टरी में वेजोस्पाज्म की वजह से, और जो क्लासिकल एंजाइना है वो हुआ है यहाँ पे एथेरोस्क्लेरोसिस की वजह से। अब हम बात करते हैं कि हमें कौन सी दवाइयाँ यूज करनी होती है, ड्रग यूज्ड इन एंजाइना। तो जो सबसे पहली दवाइयाँ हैं वो होती है ऑब्वियसली नाइट्रेट्स। नाइट्रेट्स क्या करती हैं? नाइट्रेट्स हमें पता है कि नाइट्रिक ऑक्साइड रिलीज करती है और नाइट्रिक ऑक्साइड वेजोडाइलेशन करवाता है, राइट। वेजोडाइलेशन करने से क्या होगा, हार्ट पे जो आफ्टर लोड है, जिसको हम कभी-कभी या प्यार से हम उसको पेरिफेरल रेजिस्टेंस भी बोल देते हैं, वो डिक्रीज होगा। तो पेरिफेरल रेजिस्टेंस डिक्रीज होने से क्या होता है कि जो हार्ट को पहले जितने प्रेशर के अगेंस्ट पंप करना था वो प्रेशर कम हो गया, तो हार्ट को कम काम करना पड़ेगा, right. Same way nitrates preload को भी कम करते हैं, राइट। प्रीलोड को कम करने से क्या होगा कि जो हार्ट है उसका कार्डियक आउटपुट डिक्रीज होगा। ऑब्वियसली कार्डियक आउटपुट डिक्रीज होगा तो जो ऑक्सीजन की डिमांड है वो हार्ट के लिए कम हो जाएगी और जो पेन है वो सबसाइड हो जाएगा, ठीक है। तो अब नाइट्रेट्स में कौन-कौन से आते हैं? पहला है आइसोसोरबाइड डाइनाइट्रेट। आइसोसोरबाइड डाइनाइट्रेट ये होता है सबलिंगुअल, याद रखना ये होता है सबलिंगुअल। जैसे ही पेशेंट को दर्द होता है उनको कहा जाता है कि जैसे दर्द हो फटाक से अपनी जीभ के नीचे रख लो, ठीक है। जैसे टंग के नीचे रखोगे दो से तीन या पाँच सात मिनट में आपको आराम आ जाएगा। दूसरा है ग्लिसराइल ट्राइनाइट्रेट। ग्लिसराइल ट्राइनाइट्रेट ये जो दोनों हैं ये होते हैं short acting. Obviously short acting है तो फास्ट एक्टिंग भी होते होंगे, short acting and fast acting. दूसरी जो कैटेगरी होती है उसमें आता है आइसोसोरबाइड डाइनाइट्रेट। अगेन हाँ आइसोसोरबाइड डाइनाइट्रेट, लेकिन ये है ओरली। इसको जब ओरली दिया जाता है या जब इसकी ओरल प्रिपरेशन दी जाती है तो ये थोड़ा लॉन्ग एक्टिंग होता है। इसी में आता है आइसोसोरबाइड मोनोनाइट्रेट। इसी का एक तीसरा होता है एरिथ्रिटाइल टेट्रानाइट्रेट। ये होते हैं लॉन्ग एक्टिंग।
लॉन्ग एक्टिंग होते हैं, ठीक है। तो ये हो गए नाइट्रेट्स के बारे में। अब लेकिन नाइट्रेट्स के कुछ एडवर्स इफेक्ट होते हैं जो हमें ध्यान में रखने होते हैं। एडवर्स इफेक्ट्स क्या हो सकते हैं कि पोस्चरल हाइपोटेंशन, जैसे ही पेशेंट को दिया और पेशेंट अगर खड़ा हो गया, जैसे पेशेंट अगर स्टैंडिंग पोजीशन में खड़ा हो जाता है, ऑब्वियसली खड़ा तो स्टैंडिंग पोजीशन में होता है, लेकिन अगर हाँ जैसे खड़ा हो जाता है तो उसको सडनली हाइपोटेंशन होने के चांसेज हैं। दूसरा होता है टेकीकार्डिया, ये रिफ्लेक्स टेकीकार्डिया होता है। तीसरा होता है फ्लशिंग, ये बहुत इंपॉर्टेंट है फ्लशिंग वाला। नाइट्रेट्स के कुछ कॉन्ट्रा इंडिकेशन होते हैं कि जैसे ये वाइग्रा या सिल्डेनाफिल होती है, इनके साथ इनको नहीं देना चाहिए, सिल्डेनाफिल या अदर जो पी डी फाइव इनहिबिटर्स होते हैं उनके साथ इनको अवॉइड करना चाहिए। क्यों? क्योंकि ये सीवियर हाइपोटेंशन करवा सकते हैं। दूसरी कैटेगरी जो होती है इसी में, वो होती है beta blocker. Beta blocker beta blocker क्या करेंगे, जो हार्ट में बीटा वन रिसेप्टर है उनको इनहिबिट करेंगे। हार्ट में जो बीटा वन रिसेप्टर है वो इनहिबिट होने से क्या होगा, कॉन्ट्रैक्टिलिटी डिक्रीज होगी। कॉन्ट्रैक्टिलिटी डिक्रीज होने से क्या होगा, जो हार्ट की जो ऑक्सीजन डिमांड है वो ऑब्वियसली कम होगी। तो इसके एग्जाम्पल्स हैं एटेनोलोल, मेटोप्रोलोल। अब बीटा ब्लॉकर देते समय ध्यान ये रखना चाहिए कि हमें beta one selective blocker use करना है, कार्डियो सेलेक्टिव बीटा ब्लॉकर्स। क्यों? क्योंकि अगर हमने बीटा टू रिसेप्टर जो होता है वो कहाँ होता है, हमें पता है कि ये कोरोनरी आर्टरी में होता है, अगर इसको ब्लॉक कर दिया तो कोरोनरी आर्टरी का वेसोस्पाज्म हो सकता है, राइट। अब वेसोस्पाज्म करके हमें एंजाइना को एग्रीवेट थोड़ी करना है जो हम ये देंगे। बीटा ब्लॉकर्स के कॉन्ट्रा इंडिकेशन होते हैं वेजोस्पास्टिक एंजाइना, जहाँ पे ऑलरेडी वेसोस्पाज्म हो रखा है वहाँ पे हम बीटा ब्लॉकर्स यूज नहीं कर सकते क्योंकि वो वहाँ पे एंजाइना को एग्रीवेट कर देगा, वेजोस्पास्टिक एंजाइना। तीसरी जो कैटेगरी होती है वो होती है calcium channel blocker. Calcium channel blocker क्या करते हैं कि अगर ये मैं कहूँ कि ये आर्टरी है और इसके अंदर ये स्मूथ मसल्स या एंडोथीलियम जो भी है, इन्हीं के कॉन्ट्रैक्शन की वजह से ये कॉन्स्ट्रिक्ट करती है, तो जब इनमें कैल्शियम जाता है तभी तो ये कॉन्ट्रैक्ट करती होंगी ना। तो अगर हमने इसके कैल्शियम चैनल को ब्लॉक कर दिया तो ये कॉन्ट्रैक्ट नहीं कर पाएगी और ये रिलैक्स हो जाएंगी। रिलैक्स होगी तो क्या होगा, वेजोडाइलेशन, और हमें ये तो चाहिए था ना वेजोडाइलेशन। तो इसके एग्जाम्पल्स हैं वीरापामिल एंड डिल्टियाजेम। ध्यान रखना ये L type calcium channel blockers हैं। There are several there are there are several types of calcium channel blockers and this is L type calcium channel blocker.
अब इसमें खास बात क्या है कि इसको बीटा ब्लॉकर के साथ कभी भी ऑगमेंट करके नहीं देना चाहिए। बीटा ब्लॉकर के साथ हमेशा इसको अवॉइड करना चाहिए, बीटा ब्लॉकर के साथ इसको अवॉइड करना चाहिए। क्यों? क्योंकि अगर इसको बीटा ब्लॉकर के साथ देते हैं तो कार्डियक डिप्रेशन हो जाता है। क्या हो जाता है? Cardiac depression. जो लास्ट कैटेगरी है दवाइयों की वो है potassium channel opener. Potassium channel open करने से क्या होता है कि ये सेल है, पोटेशियम इसके अंदर ज़्यादा होता है और बाहर कम होता है। तो जब पोटेशियम चैनल ओपन होंगे तो पोटेशियम बाहर से, सॉरी, अंदर से बाहर की तरफ जाएगा, और पोटेशियम का इफ्लक्स होने से क्या होगा, जो अंदर की तरफ जो नेगेटिविटी है वो नेगेटिविटी और इंक्रीज होगी, राइट। नेगेटिविटी इंक्रीज होगी, नेगेटिविटी इंक्रीज होने की वजह से क्या होगा, हाइपर पोलराइजेशन। और हमें पता है कि जब हाइपर पोलराइजेशन होता है तब सेल कॉन्ट्रैक्ट या एक्साइट नहीं हो पाती, तो उसकी वजह से क्या होगा, वेजोडाइलेशन। अब दिमाग में क्वेश्चन तो ये आना चाहिए कि जब हमारे पास ऑलरेडी कैल्शियम चैनल ब्लॉकर पड़ा है, नाइट्रेट्स पड़े हैं, तो ये दवाई बनाने का या इसको क्लिनिकली यूज करने का क्या फ़ायदा। तो कुछ केसेस ऐसे होते हैं जहाँ पे पेशेंट कैल्शियम चैनल ब्लॉकर और नाइट्रेट्स के अगेंस्ट रेजिस्टेंट हो जाता है, तो उस केस में ये उसका ऑल्टरनेट होती है, ऑल्टरनेट होती है, राइट। इसके एग्जाम्पल हैं, एक ही है निकोरेंडिल, ठीक है। तो ये हो गई हमारी एंटी एंजाइनल ड्रग्स।